नमस्कार, आप देख रहे हैं ANS MEDIA GROUP। मैं एसके रंजन उद्योग व्यापार की खास खबरों के साथ। दोस्तों, अभी मैं मौजूद हूं एशिया की सबसे बड़ी मसाला मंडी खारी बावली के गड़ौदिया मार्केट में। दोस्तों, एक डेढ़ माह से मैं कोई किसी भी तरह का वीडियो नहीं बना रहा था। मैं एक हादसे का शिकार हो गया था और रोड एक्सीडेंट में मेरे दाएं पैर के घुटने का ज्वाइंट खुल गया था, लेकिन अभी मैं पूरी तरह से स्वस्थ हूं आप लोगों की सेवा के लिए और आगे वीडियो जो है आते रहेंगे। और आइए दोस्तों, आज विशेष में बात करेंगे मखाना के बारे में और मखाना के बारे में चर्चा करने के लिए हमारे साथ है श्री पूजा स्टोर के मालिक सचिन सिंघल जी। आइए इनसे जानते हैं क्या बता रहे हैं मखाना के बारे में, आगे त्योहारी डिमांड किस तरह से है, स्टॉक कितना है और क्या रुख बन रहा है मखाना में तेज़ी और मंदी का। सचिन जी, ANS MEDIA में आपका स्वागत है। लंबे समय के बाद हम लोग रूबरू हो रहे हैं। मखाना में किस तरह का परिदृश्य बन रहा है, मखाना किन भाव बिक रहा है, क्या कहेंगे?
सबसे पहले तो रंजन, आपका बहुत बहुत स्वागत है और भगवान से प्रार्थना है आपके साथ जो हादसा हुआ उससे आप एकदम स्वस्थ हो जाएं और कभी जीवन में ऐसा टाइम ना देखना पड़े आप।
जी।
सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि मखाने में सब उम्मीद में बैठे हुए हैं, क्योंकि अगस्त सितंबर 2021 तक तो बहुत अच्छा काम चल रहा था, डिमांड भी बहुत अच्छी चल रही थी और अराइवल भी बहुत अच्छा था। पर उसके बाद धीरे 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 बाज़ार थोड़ा ख़राब होता चला गया, कोरोना के कारण या जिस वजह से भी डिमांड ख़त्म होती जा रही थी। आज हम फरवरी 2022 में हैं, बिल्कुल इस टाइम काम बहुत बहुत कम हो रहा है मखाने का। लोग बिल्कुल भी इस टाइम किसी भी व्यापार में इंटरेस्टेड नहीं है, पर सब लोग उम्मीद करके बैठे हुए हैं कि आने वाले टाइम पे होली आ रही है, नवरात्रि आ रही है, ईद आ रही है, तो उसमें बाज़ार फिर दोबारा फूल खिलेंगे व्यापार में और फिर दोबारा वैसे ही बिक्री चलेगी जैसे 2021 अगस्त से पहले चल रही थी।
जी। सचिन जी, अगर बात की जाए भाव की तो इन दिनों एशिया की सबसे बड़ी मसाला मंडी में मखाना लो और हाई क्वालिटी किन भाव बिक रहा है?
लो से लो मखाना पाँच सौ रुपये भी है और हाई से हाई एक हज़ार रुपये हैंड पिक भी है। पर इस टाइम ना सब रेट बेपड़ते चल रहे हैं। कोई भी कस्टमर आता है तो वो सोचता है कि एक हज़ार वाला माल मुझे साढ़े आठ सौ मिल जाए या पाँच सौ वाला माल मुझे साढ़े चार सौ मिल जाए।
जी।
मतलब किसी भी चीज़ का ना कोई रेट ही नहीं रहा, रह गया। मतलब बहुत ज़्यादा इस बात को देख देख के बहुत दुख होता है कि किसी भी मतलब जिसके पास भी डिमांड है ना, वो सोचता है मेरे को माल बहुत कम रेटों में मिल जाए, बेपड़ते माल बिक रहा है, जो भाव बिहार में है, उस हिसाब से दिल्ली में जो बीच का खर्चा लगा के दिल्ली में रेट पड़ता है, उससे भी लोग सौ सौ रुपये मंदा मांगते हैं। ये काम सब जो नहीं चल रहा है, डिमांड नहीं है, उस वजह से हो रहा है।
आगे आपने जैसे कि बताया कि होली है, नवरात्र है और आने वाले जो त्यौहार हैं उनमें डिमांड अगर निकली तो मखाना जो आपने बताया नीचे में पाँच सौ रुपये, ऊपर में हज़ार रुपये, तो क्या मीडियम क्वालिटी के रेट में अंतर आएगा या नीचे वाले जो रेट हैं इनमें कुछ इजाफा होने की उम्मीद है?
ऐसा है जो पाँच सौ रुपये वाला जो माल है ना, वो माल आ, लोग खरीदना पसंद नहीं करते क्योंकि वो लाल कलर का माल होता है उसमें। और जब जैसे पीछे बाज़ार तेज होगा और डिमांड यहाँ पे बढ़ जाएगी, पाँच सौ वाले माल तो बिल्कुल गायब हो जाएंगे।
जी।
सब लोग बढ़िया एवरेजिंग क्वालिटी लेंगे जो इस टाइम छः सौ सवा छः सौ है, और वो सात सौ रुपये की उम्मीद में सब बैठे हुए हैं कि सबकी पीछे से खरीद भी तेज़ है, पीछे व्यापारी सब रुके हुए हैं, सब आशा कर रहे हैं कि मार्च अप्रैल के बाद बाज़ार ठीक होगा और अपना सौ रुपये तेज़ी हम लोगों को दिख रही है मखाने में।
जी। यदि ये स्टॉक की बात की जाए सचिन जी, मखाना आने में पूरा छः माह का शेष टाइम है, छः महीना निकला नया मखाना आने में, तो स्टॉक किस तरह का है पीछे उत्पादक राज्य बिहार और दिल्ली में, क्या कहेंगे?
ऐसा मखाने का इस बार फसल तो बहुत ज़्यादा अच्छी बताई गई थी जब एक अगस्त को नया माल आया था 2021 में, पर उसमें ऐसा भी बहुत ज़्यादा बम्पर फसल नहीं बताई गई थी कि जिससे बाज़ार नीचे आ जाए या उसका आ, कोई और अन्य कारण हो। पर जैसे जैसे कोरोना की वजह से सेल कम है, माल नहीं बिक रहा है, लोगों के पास स्टॉक इकट्ठे हो गए हैं, लोग कई बार तो अफरा तफरी में लोग बेपड़ते माल बेच रहे हैं।
जी।
मतलब जो भाव अगर मान लो किसी को मान लो साढ़े पाँच सौ रुपये का माल बेचना है और घर कस्टमर उसको चार सौ नब्बे कह के मांग के चला जाता है, तो उसको पाँच सौ दस बीस रुपये में वो माल मिल जाता है। मतलब लोगों ने ना बाज़ार ख़राब कर दिया है। ये जब तक ठीक नहीं होगा, जब तक तरीके से ये माल नीचे वाले माल हटेंगे नहीं बाज़ार से और एवरेजिंग क्वालिटी सामने आएगी, थोड़ी तेज़ी आएगी बाज़ार में, डिमांड निकलेगी, जब ही ये सारे व्यापार ठीक होंगे।
सचिन जी, ANS MEDIA से बात करने के लिए और मखाना के बारे में जानकारी देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद।